नमस्कार दोस्तों, आपके अच्छे स्वास्थ्य की शुभकामनाओं के साथ आज की वीडियो आपके सामने लेकर के आया हूं इस विषय पर कि is it beneficial to hold PPF account in the name of your child. ये प्रश्न मेरे दिमाग में क्यों आया सर कि मेरे ही किसी क्लाइंट ने मुझसे ये पूछा कि भाटिया जी, अगर मैं टैक्स प्लानिंग के लिए अपने माइनर बेटे या बिटिया का एक PPF अकाउंट खोल दूं तो क्या मैं उसके लिए भी कोई टैक्स सेविंग कर पाऊंगा या उससे मुझे कोई टैक्स में फर्दर छूट मिलेगी? तो ये क्वेश्चन जो सर मेरे दिमाग में आया, मुझे लगा कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से हम सबको बेनिफिटेड होना चाहिए। तो देखते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे मुख्य बिंदु Coverage के क्या-क्या हैं। तो दोस्तों Coverage में मैंने तीन मेन प्रश्न लिए हैं यहां पर। Can one claim deduction under section 80C of PPF contributed in the name of a child? यानी अगर आपने बच्चे के नाम पर PPF कंट्रीब्यूशन किया है तो क्या आपको 80C का डिडक्शन मिलेगा? Is there some catch in that? क्या इसमें कोई ऐसा पॉइंट भी है जो हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है या जहां पर गड़बड़ होने की संभावना है? What is the benefit in maintaining PPF in the name of a child? कि अगर आप एक माइनर के नाम PPF अकाउंट होल्ड करते हैं तो इसका मेन बेनिफिट क्या होगा? And can PPF account be held in the name of granddaughter और ग्रैंडसन? क्या ग्रैंड डॉटर या ग्रैंडसन के नाम पर भी एक PPF अकाउंट खाता खुलवा के हम एज अ दादा दादी उसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं क्या? तो आइए दोस्तों इन्हीं प्रश्नों का उत्तर आगे देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों, can one claim deduction under section 80C of PPF contributed in the name of a child? यानी अगर मैंने मेरे बच्चे के नाम पर एक PPF अकाउंट खुला लिया और उसमें कंट्रीब्यूशन कर दिया तो क्या मुझे 80C में डिडक्शन मिलेगा क्या? बिल्कुल मिलना चाहिए, इसमें कोई आपत्ति नहीं होगी। लेकिन अब आपके सामने प्रश्न ये होगा भाटिया जी, अगर आपका बच्चा माइनर नहीं है, मेजर है, क्या उस परिस्थिति में भी आपको डिडक्शन मिलेगा क्या 80C में? तो मैंने वो दोनों प्रश्न रखे, what if if the child is a minor and what if if the child is a major. अगर आप सेक्शन 80C की व्याख्या करेंगे सर, जो इनकम टैक्स एक्ट में है, जो हमारे को इन्वेस्टमेंट बेस्ड डिडक्शन देता है, वो ये भेदभाव, वो डिस्टिंग्विशमेंट नहीं करता कि आपने जो PPF का कंट्रीब्यूशन किया वो माइनर के नाम किया या मेजर के नाम किया। यानी आपने अगर अपने बच्चे के नाम PPF अकाउंट खुलवाया और उसमें कंट्रीब्यूशन कर दिया तो आपको 80C का डिडक्शन मिलेगा। हाँ, अब क्योंकि मैं वर्ड चाइल्ड यूज कर रहा हूं तो चाइल्ड वर्ड से जनरली हम माइनर की इंटरप्रिटेशन ले लेते हैं। तो मैं यहां पर यह बात जोड़ना चाहूंगा सर कि 80C सेक्शन में जब हम डिडक्शन क्लेम करते हैं तो हमें PPF का कंट्रीब्यूशन का deduction minor as well as major दोनों तरीके के चाइल्ड के कंट्रीब्यूशन पर मिलने की हकदारिता रहेगी, उसमें कोई आपत्ति नहीं। एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर ला रहा हूं sir, can both of the parents open separate PPF account for minor? Generally जब मैं चाइल्ड वर्ड यूज कर रहा हूं तो आप उसकी माइनर इंटरप्रिटेशन लेंगे, मैं मानता हूं। अब मान लीजिए मेरा बेटा है जिसकी उम्र है 6 ईयर और उस बेटे का मैं भी एक PPF अकाउंट खुलाना चाह रहा हूं, मेरी वाइफ भी PPF अकाउंट खुलाना चाहती है, वो भी कंट्रीब्यूट करेंगी, मैं भी कंट्रीब्यूट करूंगा, तो क्या दो PPF अकाउंट भी खुलवाए जा सकते हैं क्या? Answer is no. आपको अगर माइनर का PPF अकाउंट खुलवाना है तो एक ही अकाउंट खुलेगा, चाहे उसमें एज अ पेरेंट मैं कंट्रीब्यूट करूं या मेरी वाइफ कंट्रीब्यूट करें। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर जो हमें ध्यान रखना चाहिए। अब दोस्तों यहां सबसे महत्वपूर्ण बात आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि इस मामले में गड़बड़ कहां है या क्या पॉइंट आपको ध्यान रखना है। स्पष्ट रूप से सुनिएगा कि आप सबको पता है सर कि PPF अकाउंट में पांच सौ रुपए से डेढ़ लाख रुपए तक का maximum investment in a year किया जा सकता है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट के संदर्भ में जहां पर आप माइनर के साथ खाता खोलते हैं, आपको ये बात विशेष रूप से ध्यान रखनी है कि आपका स्वयं का और आपके माइनर सन या डॉटर का PPF अकाउंट का total contribution for a year 1.5 lakh से ज्यादा नहीं हो सकता। यानी अगर मैं आपको ये राय दूं कि सर आप अपना भी PPF अकाउंट खुलवा लें, अपने दोनों बच्चों का PPF अकाउंट भी खुलवा लें और तीनों खातों में मिलाकर के डेढ़ डेढ़ लाख रुपए आप एक साल में जमा करा के टोटल 4.5 लाख PPF में जमा करा लें, तो ये इंटरप्रिटेशन गलत होगी। उस व्यक्ति का स्वयं का और उसके बच्चों का total contribution to a PPF as per PPF scheme 1.5 lakh से ज्यादा नहीं होना चाहिए। हाँ, मान लीजिए अब रिलेवेंट सन या डॉटर जो पहले माइनर था वो मेजर हो गया, तो अब मैं एक तरीका बदल सकता हूं। क्या तरीका बदल सकता हूं सर? कि मैंने 1.5 लाख रुपीस मेरे मेजर सन, क्योंकि अब वो माइनर मेजर हो गया, उसके खाते में सीधे जमा कराने की जगह पहले मैंने मेरे मेजर सन के नॉर्मल सेविंग बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया। उस पैसे को ट्रांसफर करने के बाद में सर अब मैंने उससे बोला कि बेटा अब आप अपने PPF अकाउंट में 1.5 लाख रुपीस ट्रांसफर करो, देन ही कैन ट्रांसफर. मेरी ओपिनियन में वहां पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो ये बात ध्यान रखना है सर कि यहां माइनर और मेजर का डिफरेंस कुछ हद तक काउंट होगा। तो अब दोस्तों एक प्रश्न और निकल करके आया कि जब सर मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन ही 1.5 लाख रुपीस का हो सकता है तो फिर माइनर के नाम PPF होल्ड करने का बेनिफिट क्या है? मेरी यहां पर एक और ओपिनियन है सर, जैसा कि आपकी जानकारी में होगा कि PPF अकाउंट का एक टेन्योर होता है इनिशियल 15 इयर्स। तो अगर मैंने मान लीजिए मेरी माइनर डॉटर का एक PPF अकाउंट खुलवा दिया, पांच साल की एज में ही खुलवा दिया, तो सर उसके 15 साल उसके अकाउंट को पूरे हो जाएंगे 20 साल के, यानी जब वो 20 साल की होगी तो या तो वो पैसा मैं उसकी हायर स्टडी में यूज कर लूं, या मुझे जरूरत नहीं है, उसको जरूरत नहीं है उस पैसे की, तो हम उस खाते को पांच पांच साल के लिए आगे रिन्यू करके बढ़ाते रहें। यानी जब मैं माइनर का PPF अकाउंट खुलवा रहा हूं तो मैं ये सुनिश्चित कर रहा हूं कि उस माइनर के 15 इयर्स का पीरियड हम जल्दी कंज्यूम कर रहे हैं। इससे जब वो माइनर मेजर होगा तो उसको अपने PPF अकाउंट को पांच पांच साल के लिए मैनेज करना पड़ेगा। तो एक तरीके से सर हमने उस माइनर को जो बाद में मेजर होगा उसको एक फ्लेक्सिबिलिटी दी अपने PPF अकाउंट को चलाने में। तो मुझे लगता है सर ये एक बेनिफिट PPF अकाउंट के संदर्भ में यदि आप माइनर का खुलवाते हैं तो आप ये बेनिफिट जरूर उठा सकते हैं। अब दोस्तों जैसा मैंने शुरू में बोला था, एक और क्वेश्चन आपके सामने रख रहा हूं, can PPF account be held in the name of grand daughter और ग्रैंड सन और नॉट? इस बात की सर प्राइमा फेसाई आंसर जो आएगा, अगर मैं यस और नो विकल्प चुनूं तो ग्रैंड डॉटर या ग्रैंड सन के लिए, यानी दादा दादी अगर अपने पोते या पोती के लिए कोई 80C का कंट्रीब्यूशन करना चाहें, यानी PPF में कंट्रीब्यूशन करना चाहें, तो उन्हें 80C का डिडक्शन नहीं मिलेगा, पहली बात। दूसरी बात यह दोस्तों कि अगर पेरेंट्स जीवित हैं तो दादा दादी को PPF अकाउंट में कंट्रीब्यूशन करने का अलाउड नहीं है। यानी PPF की स्कीम में अगर आप देखेंगे तो PPF scheme के संदर्भ में ये बात व्यक्त है PPF scheme में कि parents can contribute to the PPF account of the minor son और डॉटर। हाँ, अगर किसी विशेष परिस्थिति में दुर्भाग्य से माता पिता ना रहे, दादा दादी संरक्षक हो, तो वे रिलेवेंट माइनर के PPF अकाउंट में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। लेकिन सर 80C का डिडक्शन ऐसी परिस्थिति में नहीं मिलेगा, ये बात हमें ध्यान रखनी है। मैं आशा करता हूं दोस्तों PPF अकाउंट एवं माइनर के कोरिलेशन पर बनाई गई ये वीडियो आपको कुछ हद तक उपयोगी लगी होगी। यदि आपके कोई प्रश्न हो तो आप मुझे लिखें, मैं उनका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।